हेलो फ्रेंड्स, आज हम Sambar बनाएंगे। इसके लिए मैंने लिया है एक बाउल अरहर की दाल, घिया, टमाटर, एक हरी मिर्ची, नींबू, 2 चम्मच नमक, 1 चम्मच लाल मिर्ची, 2 चम्मच राई, चुटकी भर हींग, 1 चम्मच जीरा और 1 बड़ा चम्मच तेल का, और करी पत्ते और Sambar मसाला लिया है एक छोटा बाउल। अब कुकर में हमने पानी चढ़ा दिया, करीबन ये जग भर के डाल दिया था इसमें मैंने। अब इसमें हम दाल डालेंगे। दाल मैंने धो ली थी पहले ही। अब इसमें घिया डाल देंगे, टमाटर, हरी मिर्ची, हींग, 2 चम्मच नमक की, और Sambar मसाला भी इसी में डाल देंगे और इसको मिलाएंगे। अब इसको करीबन 20 मिनट तक बनने देंगे। अब इसका हम छोकन तैयार कर लेते हैं। 1 बड़ा चम्मच तेल का डाल दिया है। तेल गरम हो गया है हमारा। अब 1 चम्मच जीरा डाल दिया है, 2 चम्मच राई की, करी पत्ते। अब गैस बंद कर देते हैं। 1 चम्मच लाल मिर्ची की डाल देंगे। ये हमारा छोकन बनके तैयार हो गया है। और ये हमारी Sambar बनके तैयार हो गई। अब इसमें नींबू की खटाई डालेंगे। हम इमली की नहीं डाल रहे हैं, नींबू डालेंगे। करीबन 3 नींबू लिए हैं मैंने। और इसमें ये तरी डाल देंगे, छोकन बनाया था ना हमने, वो डाल देंगे। अगर ज़्यादा खट्टी खानी हो तो नींबू ज़्यादा डाल लो, कम खानी हो तो कम डाल लो। ये हमारी Sambar बनके तैयार हो गई है। अंधेरा आ रहा है क्या? ये हमारी Sambar बनके तैयार हो गई है। अब इसे बनाइए और बताइए कि कैसी बनी।